हार देख स्वागत यहां अभी दंदन करता हूँ कि आप सभी यहां पर एकत्रू हैं और भगवान कृष्ण की धरापर, द्वारीकादीश की धरापर यह मेरा सभाग्य है कि उत्राखंड के मुख्य से होके नाते आप सब को आमंत्रित करने के लिए मैं यहां आया हूँ मात्मा गांदी जी की धरती है, दरदार पटेल की धरती है और आज पूरी दुनिया को जिनके नितुत्तों में भारत का मान सम्मान और स्वाभी मान पूरी दुनिया के अंदर बढ़ रहा है हमारे देश के असुष्षी प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी जी की भी जन्मों हूँ तो मैं सज बताओं तो वैसे आप सब लोगों के लिए गुजराद के लोगों के लिए, एंदरबाद के लोगों के लिए ये कोई सरमाजी नई बात नहीं होगी कि इस तरह के कारिक्रम होना आप सब तो ये कारिक्रम करते ही रहते हैं बहुत सारे लोग सब कारिक्रम हों में आते रहे होंगे ऐसे कारिक्रम देखते रहे होंगे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने भी जो है जो उत्राखंड के अंदर एक नई शुरुआ वैसे मैं आपको बताओं कि 2000 में हमारा राज्य बना और लगवक 23 साल राज्य को बने हुए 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 है और इन 23 सालों में राज्य के अंदर और ध्यूकी करण भी हुआ है निवेस भी हुआ है और तेजी से जब देश के प्र कारण से भी बड़ी संख्या में खूप सारा निवेस हुआ और द्यूगी करण हुआ और बहुत बड़ी इंडस्ट्री आई वहां पर और कई सारे सिटकूल जो इंडस्ट्रियल एरिया है वो डेवलब हुए उसमें पंतनगर का सिटकूल जहां के बारे में अभी बता रहे हों कि 10,000 एकड़ के आसपास एकड़ पर इंडस्ट्री वहां पर इस्ता भी और अटल जी ने पैकेज दिया था उसके करण से आई लेकिन फिर बीच के दिनों में चुकि आप सब जानते हैं बहुत बार राजनितिक सिट्वेशन के करण से भी चीज़े आगे पीछे रही थी वो कुस देर उतनी तेजी से आगे नहीं बढ़ पाई और हमने अभी प्रधानमंत्री आगनी मोदी जी के नितुत्व में जो आपने देखा होगा वाइवरेंट गुजराच जब उन्होंने शुरू किया था वो स्वयम कह रहे थे कि जो है बहुत कठिन उस समय होत कई बार उद्योग संभू के लोगों को यहां आने से भी रोकती थी तो उस प्रकार की स्थितियां थी और हमने उन्हीं से प्रेणा ली उनसे मैंने मार्दस्तन भी लिया जब मैंने उनसे बात की कि मैंने कहा कि मैं उत्राखंट के अंदर एक हमने बड़ा लेंड वेंग ब बहुत सारे लोगों के मन में भरामती थी मैं इससे पहले मदराज गया था चन्नई में तो चन्नई में मुझे लोग कह रहे थे कि अरे आप तो इंवेस्टर सम्मिट के लिए हमको आमंतृत करने के लिए लेकिन वहां तो भूष्कलन हो रहा है वहां तो सब धस रहा है पहले आप ने ऐसा कहीं सुना, बोले एकबारों में छपा था, तो मैंने कहा इस बार उत्राखंट के अंदर जो चारधाम यात्रा हुई है, जिसमें गुजरात के लोगों का अधिकतम आना होता है, तो चारधाम यात्रा में अभी तक 52,00,00,00,00 नोगों से भी अधिक लोग पाद चुके अब तक सबसे बहुदा इस साल का जिस साल जू लोग कह रहे हैं कि धस रहा है सरमा जी पांडे जी लोग करें कि वह इस के हमां हो रहा है वह तो नहीं इंडेस्टी लगेगे तो पैं बताना चाहता हूं कि चार जो जिले हैं हमारे जिसमें नैनीताल और देहरादून दो जिले हैं जहां पर आंसिक रूप से परवती छेत्र है, धिल इस्टेशन भी हैं, और हरिद्वार और उदम सिंग नगर पूरी तरह से मैदानी छेत्र हैं, और वहां पर बड़ा-बड़ा इंडिस्ट्री का हव है, जिसमें आप जानते जहां पर हमारे अनेकों सहस्तान, फुद्योग समू इस्तापी थें, हरिद्वार में बड़ा सिट्कुल हमारा है, उदम सिंग नगर में बड़ा सिट्कुल है, तो लोगों पर मन में कई बार संका होती है कि नहीं कैसे जाएंगे, उसके अलावा पहाल के अंदर, एक से एक इस्तान है, अभी आपने देखा होगा, इसमें यहां पर जो दिखाया गया, इसमें जो प्रिजन्टेशन आ रहा था, सुदान सुजी जब दिखा रहे थे, रोहित ने जब दिखाया था, तो अभी टेहरी है, मुक्तिस्वर है, कौसानी है, औली है, दैरा बुग्याल है, उनको एक बार उत्राखंट जरूर देखना जाए, जब मैं दुबाई गया, अब उधावी गया, लंदन गया, और कई इस्तानों पर, ऐसे अभी हमारा छटा, आप सब के बीच में, यह छटवा जो है, आपचारी के रूप से रोड्सों का कारिक्रम है, और जितनी भी जग में गया, मुझे आप सब को बताते हुए खुसी हो रही है, कि लोगों ने बहुत उत्सा दिखाया है, और आगे बढ़ चलकर जो लोग उत्राखंट के बारे में नहीं जानते थे, उन लोगों ने सर्च किया, उन लोगों ने थोड़ा जानकारी करी, तो लोग उत्सा ही थ कहा, कि जो भी लोग हमारे हां निवेश करने आएंगे, ठीक है, बहुत सारे लोग तो बहुत बड़े-बड़े निवेश करते हैं, वो दुनिया के अंदर निवेश कर रहे हैं, एक इस्तान पर क्या, एक राज्य में क्या, दूसरे राज्य में क्या, देश में क्या, विद हूंगे मैं वह वुस्तान सब्सक्रा कि हो तो नी उनका प्रिद्ध करते हैं वर्द्धी घुए अवोगी जया नहींगिज़ित पूल शरक्ष्य के लिए Scама मृती ँन्हें करते है यहां वहूट पारिवकायगा नीग और अब नाय तो अवती विज्टारिक उत्राखंड भुष्ची की द्रिष्टी से भी, आज की द्रिष्टी से भी और सुरक्षा की द्रिष्टी से भी, हमेशा के लिए, जैसे सनातन के बारे में कहते हैं, सनातन पहले भी था, आज भी है और हमेशा रहने वाल है, वो सनातन के साथ आप उत्राखंड को जोड़ सकत तो इस प्रकार की चीज़ें वहाँ पर हैं और मैं आप सब को यह बताना चाहता हूं कि मैं पिछले दिनों जब लंडन गया था तो लंडन में मैं वहां के बहुत मंत्री समू के लोगों से मिला इंगलेंड सरकार की मुझे आपको बताते हुए खुसी हो रही है कि जिन अंगरेजों के बारे में हम सुनते आए उन्होंने हमारे देश पर इतने सालों तक हमारे उपर राज किया अज हमारे देश के अंदर जो लीडर शीब है हमारे प्रधान मंत्री मोदी जी के नितुत्व में और ऑभी–अभी हाल में हमने चीटेश के अंदर आई जीत हुआ। उस G20 के सम्मिट के कारण से पूरी दुनिया के अंदर भारत की एक अलग चाप चली पूरी दुनिया के लोग जिस सम्मान की दृष्टी से आज हमारे देख रहे हैं उसके पीछे जानते हैं कारण क्या है मैंने इगलेंड के दो-तिन मंत्रियों से जब में मिला तो मुझे सब ने कहा कि आप लोगों ने तो बड़ा कमाल कर दिया आपके प्रधान मंत्री जी ने तो गजब का जो है पूरी दुनिया को देश का कोना कोना दिखा दिया कि पूरा भारत एक साथ सम्म्रद होकर आगे ब की सम्मित के कारिक्रम हुए उसमें देश क्या कोना कोना देखा गया थिलिमा हो जाना कश हो गया लेकिन सबहुत मैं बताओं गुजरात में बहुत सारे करेकरम हुए ह coal उगे लेकिन उत्राखन में वी एक जेंद की के सब्मिट के हुए लोगों ने जिम कॉर्वेट देखा जो पुरी दुनिया का सबसे बड़ा फॉरिस्ट में से एक है जहां आज 200 से भी ज्यादा टाइगर है टाइगर सफारी करने आते हैं लोगों ने रिशी केस नरिंदर नगर को देखा जहां मा गंगा प्रभावमान है हमारे प्रेम चंद जी वहीं से आते हैं तो उस चेतर को देखा और पूरी दुनिया के अंदर संदेश लेकर गए और वो भारत के ब्राण एंबस्टर बने और भारत के एंबस्टर बनने के साथ साथ उत्राखंड राज्य के भी एंबस्टर बने के साथ इस प्रकार का एक जन्भो यह सामने आया मैं आप सब लोगों से यही कहने के लिए आया हूं कि देखिए जन्म लेना किसी के हाथ में नहीं है कि हमारा जन्म कहां होगा यह तो भगवान तय करता है क्यो पंड़े जी ऐसा ही है कि कोई तय कर सकता है कि मेरा जन्म कहां होगा यह तो इस्वर के ह आतमे भगवान के हाथ में। लेकिन जन्म के बास करम करमा जब सामर्थवान हो जाएं मैं पर हैं अपने अंदर भगवान इतनी सक्ती देदें और सामर्थ देदें वेड़ें तो उसके बाद कर सक्वेके सकता हूं करने विडियोग सम्हुम में काम करने के लिए बयापर जगत में काम करने के लिए उत्राखंड भी एक आपके लिए NICK एक ऐसा इवेस्टिनेशन है और ये तभी होगा देखे अगर मैं आपके बीच माया हूँ तो मुझे ऐसा लगता है मैं बहुत भगवान को मानने वाला हूँ मैं इसवर्वादी हूँ जानता हूँ कि इस दुनिया में इस धररह में एक पत्ता भी हिलता है एक करno की इदर से उतर होता है तो बेना इस आपके पासं को हैं हूँ तो परभू आंता हम इस सब को आवंत्रित करना यह भगवान नहीं तय किया था इसलिए मैं आप सब के बीच मों आया हूं तो मैं आप से कहना चाहता हूं कि उत्रा-खंड आप क्यों आएं देखे बहुत लंबा मैं नहीं बूलना चाहता है आप सब लोग बहुत देर भी हो गई और लगवग एक गंटा सुधानसु जी कितना एक गंटा लेट हो रहे लगवग एक है आधे गंटा डिली देखे उत्राखंड में अपार संभावना है कितने इस्तान है जहां गंगा जी है यमना जी है पिंडर है सारदा है महाकाली है सर्यू है गोमती है इतनी सारी नदिया लगातार प्रभाववान है परवतों की सरंखलाएं हैं आप जिधर जाएंगे उधर आपको परवतों की सरंखलाएं देखेंगे आप देखेंगे हमारा जो राज्य है हमारे forest secretary भी है ये सुधानसु जी लेकिन इन्हों ने एक बात नहीं बताई जो मैं बता देता हूँ कि उत्राखान राज्य में 71% पूरे राज्य का जो भुभाग है वो forest है मेरे ख्याल से भारत के सरवादिक होगा बड़े राज्यों में सरवादिक है तो इस प्रकार की ब्यूस्ता है और मैं जब दुबाई गया तो मैं बड़ी बड़ी building आदेख रहा था वहाँ बड़ी-बड़ी building हैं बनी हुई है नए नए infrastructure बने हुए है और उनका जो कौन सी बड़ी building है किसमें गये थे हम लोग बुर्ज खलीफा तो जब हम उसमें गये तो उसके अंदर तो ऐसी चल रहा था और जैसे उसके बाहर आए थोड़ी देर के लिए भी तो सब के चेहरे पर पसीना आ गया तो मैंने कहा यह सब देखिए यह सब man-made है और उत्राखंड में आएंगे तो आपको सब कुछ जो है अंदर भी आपको temperature अगर अंदर बाइस हो रहा होगा 24 हो रहा होगा AC के कारण से अभी बाहर जाएंगे तो आपको कहीं पर 10 मिलेगा कहीं पर 5 मिलेग तो हब स्वैम लगा लिजे जो हेल्थ के लिए वेलनेस के लिए तमाम लोग जो आते मैं कह सकता हूं कि पूरी दुनिया के अंदर उत्राखंड से बहतर इस्तान नहीं है और मुझे यह भी बताया है कि जो एहमदाबाद से दिल्ली की वह एमदाबाद से देरादून की फ् और मुझे तो लगता है कि अभी एक फ्लाइट चल रही है हमको बहुत जल्दी निवेदन करना पड़ेगा भारत सरकार से एयरपोर्ट ऑप अथर्टी ऑप इंडिया से कि आप जो है पुत्राखंड में जहरादून से एहमदाबाद की दो फ्लाइट चलाईए तीन काम है ने पुत्रागरद मंत्री जी कोफा ननियत्तों में हो रहा है और एक बात और बताऊँ प्रधान मंत्री जी अग्वान भोले नाथ के बहुत बड़े भकते हैं गाते जो मुक्श मंत्री थे सब बिए प्यान करना चाहते थे उसमें आपदा आई थी ऐसमें परिस्ति को मौका दिया और आज केदार्माथ का जिस प्रकार से पुरही दुनिया देख रही है आप एक दो सालों के अंदर देखेंगे पूरा भब केदार और दिब बेखेदार 125 किलो मिटर की जो रेल यात्रा है वो पहाड़ों पर रेल से हो पाएगी और इतना ही नहीं अभी 12 अक्टूबर को पिछले मेने 12 अक्टूबर को माननी प्रधान मंत्री जी ने जहां आप सब को बताओं कि हमारे हां केदार खंड भी है और मानस खंड भी है कि आपने देखा होगा प्रधान मंत्री अभी आधि कहलाज गये और आधि कहलाज बिलकुल सीमान्थ-छेत्र है भगवान भूले ना जहां विराष्ते हैं वहाँ पर पर पारवती कुंड सुझ सेबग्गल में लिपू linking लिपूलेक है भारत का अंतिम कोना सीमान्थ-छेत्र और लिपु लेक एक ओल लिपू लेक है और अब लिपू लेक बन गए सड़क बन गई है 200 मीटर सड़क बनाने के लिए 5 शाडक का ञाटना पड़ा है उस सड़क को निर्मानकार यह पूरा हो गया है यह सब चमतकार और जागेश्वर धाम, पूनागिरी का धाम, हाट कालिका का धाम, ऐसे अन्य को बैजनाद धाम गुजराथ के बहुत सारे लोग मुझे अभी पिछले दिनों में एक दिन बैजनाद के पास गया था, मैं भी सभेरे दर्सन करने गया, तो 25-30 लोगों का एक दल, जिसमें सारे कुछ भुजर्ग भी थे, कुछ नौजवान कम थे, लेकिन वो एक मिला जुला दल था, तो वो लोग सब लोग मुझे देखा, मैं भी सभेरे आया इसनान करके, मैंने भी सोचा कि मैं जहां भी जाता हूँ तो मंदिर के दर्सन करने ज जाता हूँ जो भी परमुगिस्तान होता है, वहां जाता हूँ, तो जब मैं वहां जा रहा था, तो मुझे देखके सब जोर जोर से चिलाने लगे, जै स्री राम, जै स्री राम, जै स्री राम, तो मैं उनके पास स्वताई चला गया, मैंने का, आपनों कहां से आये हैं, तो तो उन्हों कि नहीं हम बहिजनात् पातनात द्धाम हो आप है अलमॉडा जिले में अलमॉडा बागिस्वर जिले में और पना कौसानी में रुके और मैंने कहा कुई प्रिंशानी तहा नहीं हुई कोई परिशानी हुई तो आप मुझे बता दीजे बोले नहीं कोई परिशानी नहीं हुई हम तो पूरे टूर के साथ आये हैं और टूर वाले उन्हें हमारा एक पूरा दौरा मेनेज किया है तो मैं आपको बता ना इसलिए चाहरा हूँ कि आने वाले समय में भी जैसे चारध पूरे साल भर चलने वाले हर दृष्टी से मने कि आप उत्राधंड आएंगे तो आपको चार ओर कुछ प्रकृति के रूप में कुछ ने कुछ मौसम के रूप में परियावरण के रूप में हर चीज आपको प्राप्त होगी अभी उद्योगों को बढ़ावा देने के लि हमने लगातार काम कर रही है निवे स्वकों से हम लगातार बात कर रहे हैं हमने नीतियों को जो पॉलिसीज नई पॉलिसी बनाए है जãसे नa हमने बताई और हमारे प्रधानमंत्री जी ने मुझे काम दिया, मेरी पार्टी ने मुझे काम दिया, उसी दिन से मैंने प्रियास किया, कि उत्राखंड के अंदर उद्योगों की एक बड़ी संभावना है, और हर प्रकार का उद्योग, हर प्रकार का निवेस, उत्राखंड में हो सकता है, तो हम उसके लिए क्या कर सकते हैं उसके लिए मैंने कोशिश करी कि पहले दिन से जो हमारे यहां के चलने वाले उद्योग थे जो पहले उत्राखंड में चलते हैं उन सभी से मैंने कमनिकेशन किया उनको बुला के बात करी कि आप आईए आप बताईए कि आपके क्या क्या सुजाओ जैसे मैं आज आपके बीच में आया हूं आपके बीच में से भी जो सुजाओ मुझे मिलेंगे जैसे दुबई गया तो दुबई में कुछ लोगों ने सुजाओ दिये लंदन में कुछ सुजाओ दिये मदरास वालो अपने कारे रूप में ला रहे हैं और इसको आगे बढ़ा रहे हैं जिससे की लोगों को आसानी हो कई बार क्या है कि जो सिंगल विंडो सिस्टम है वो सिंगल विंडो सिस्टम भी जो है हम चाहते हैं कि वो ब्यवहरी रूप से यानी practically वो जमीन पर उत्रे उसके लिए मैं ल हमारा मन्त्र है कि सभी चीजों को सरल करना है जैसे हमारे प्रदğáन मंत्री जी ने देश के अंदर बहुत सारे ऐसे नियाम कानून थे जो बेफालतू के जो है चीजों में रुकावट डालने का काम करते थे उनको देश के अंदर पहली बार आजाद भारत के अंदर इतने सारों को हटाया है उस परक्रिया को हम भी आगे बढ़ा रहे हैं और एक बात और कहना चाहता हूं देखिए आज विकास की जो दौर चल रही है उस विकास की दौर में एकोलोजी और एकोनोमी यह इसका अम्लबलाने के लिए उसको भी हम कारे रूप में लाना चाहते हैं उस दिसा में हम आगे बढ़ रहे हैं और लैंड बेंक की वड़ा बनाया है जैसे आप लिए विकास लोगाते आता हैं जानते उत्राखंड के बारे में लेकिन जहां नहीं जानते हैं उनको मैं बताना चाहता हूं कि 6000 एकड़ से ज्यादा का लेंड बैंक हमने बनाया है और ये परवती छेत्रों में अलग है जो हमारे हिल्स मा आएंगे जो हिमालयाज की तरफ जाएंगे उनके लिए हम और प्रोसठान की नितियों को भी ला रहे हैं लेकिन मैदानी छेत्रों में ब्ड़ा लैंड वेंग में हमारे पास है पुद्योग लगाने के लिए और सबसे बड़ी बात है कि कानून ब्याउस्ता बहुत अच्छी है पुद्योगों के बीच में जो बहुत सारे कलैस होते हैं सर्मिकبرग के बीच में और मेनेजमेंट होता है वो हमारे हैं नाम मात्रका भी नहीं है है और हमने कोशिश करिया है कि हम इसको बढ़ने भी नहीं देंगे दिस्टू प्रॉस्पर्टरी और यह हमारा जो बाइबिरेन गुज्रात है उसी से प्रेरीत होके हमने एक काम किया है तो मैं आज इस आउसर पर आप सब लोगों से यह निवेदन करने के लिए और सब आपको निवेश करने के लिए तो आमंत्रीत करने के लिए आया ही हूँ आप सब को मैं आठ और नौ दिसंबर को जो बहरादून के अफाराई में एक बड़ी मीट होने वाली है उस मीट के लिए भी आप सब को आमंत्रीत करने के लिए आया हूँ और जिन्होंने उत्राखंड नहीं देखा है एक बार जरूर उत्राखंड देखने आईए आप देखेंगे तो आप निश्चित रूप से भगवान की किरपा से आपको जरूर आपको प्रेणा मिलेगी कि आप उसनकुछ किसीन के प्रकार से अपना योगदान इस भूमी से भी देश के लिए करें समाज के लिए करें इतना ही आप सब से निवेधन करने के लिए आया था आप सब का धन्यवा झाल